ग्रूप्स प्रॉसेस में क्या हुआ था बताओ फटा फट से आपके पास असाइमेंट अपना कॉश्चन है ग्रूप्स प्रॉसेस किसमें होता था प्राइमरी और सेकेंडरी में तो क्या अंसर लगा दूँ क्यों बता रहे हो क्यों बता रहे हो वाई थी तु है पिंदगे वेज ऑप सीयों बॉल भॉंसी बोट तो नहीं डूटता ना तो सीजिफ्ट नहीं तूटता है चक्छ बॉंड्ध अउच इंडी टूटता है कौनसा बॉण उटता था तो इसलिए अंसर क्या जाएगा सी किसे प्रिपेर करोगे करो फिर फटाफट से सैक ढूटायल ब्रॉमाइड बनाना है किया बनाना है आप लोगों को और किसी बी यूज से बनाओक निटंड बूलिबी बनाने के लिए आपको इसे बans ब्रॉमाइट बनाने के कितने रिएजेन्स थे सारे लिख दूँ यहां पे तब से पहले हमने क्या सीखा था है कि एच बियार किसकी प। रहां एस टू एस सो फूर हां एस टू एस गूर कितने परसंट है वेरि गूल दूसा तरीखा क्या था पी बी आर्ट री अगर पी बी आर्ट थरी ना मिलें तो इन सी टू में कैसे बनाओ गाल गे से पी फोर प्लस बी एर टू पी फॉर कौन सा और और भी कोई तरीका है, इसको भी in-situ में बनाते हैं ना, उसमें क्या डालते हैं हम, N-A-B-R, या फिर, K-B-R, H2SO4, यह सारे तरीका हमें सीख रखे हैं, बनाओ, एक कोशिन करो ऐसे, इससे तुम्हें सारे डियेजंट्स भी याद हो जाएंगे, यह सेक्ट ब्यूटाइल एलकोहॉल, बनेगा कही है, तो पता है ना, तुम लोगों को, क्या बनेगा, सिंपल है, जहां पर O.H. दिख रहा है तुम्हें, वहां पर B.R. लगा दोगे, करो कोपी में जल्दी से, पहला पार्ट मैं करार हो यहां पर, पहला तो कर ले, फर्स पार्ट तो कर ले, तुम लोग पहाड को देख रहे हो, नहीं करने का क्या मतलब होता है, करना है, एक ही बार लिख लो ना, इसका आंसर, बार बार लिखो मत, सब में वही सेम है, यह साइट पुड़क जो होगा, वह अलग अलग लिख लेना, जो में साइट पुड़क भी आद हो जाएगा, रिएजेंट भी आद हो जाएंगे, हाँ तो टू डिग्री में कौन सा नहीं होता, है एच बियार वाला टू डिग्री में नहीं होगा, तो हम यह नहीं बनाएंगे, वेरी गुड, इसमें लिख देना, नो रिएक्शन, यह बहुत समझ में आई, तो उपर जो लिखा वो नो रिएक्शन कर लेना, इसमें भी नो रिएक्शन कर लेना, और इस से अंसर निकाल देना, छोटी जी बात तुम लोगों को समझनी आई तो, कर लोगे इस तरह के सारे पार्ट इसके, घर पे हो जाएगा है, कल मैं आप लोगों से चेक करूँगा, अभी फिलाल क्या करूआ आप लोग, एक इंडेक्स बनाना है, इंडेक्स सा तरीका समझ लो, सबसे पहले हमने, हैडिंग डालनी है, प्रिप्रेशन ओफ, इंडेक्स कह लो ये शोट नोट कह लो, कुछ भी कह लो, ओफ, अलकाइल हलाइड, अरे हां किना उसमें फिर हमारा मैथड नमबर एक है, किस से बना रहे है मैथड नमबर एक, फ्रॉम एलकोहॉल, एलकोहॉल को बना, एलकोहॉल से बनाने के लिए हमारे पास, तीन मैथड दे, कितने मैथड दे, बाय यूजिंग, क्या, एच एक्स, याद है, एच एक्स में फिर कोन आ ग तो उसे हमने क्या वाना था A, 1.A.A, क्या? HCl, B, HBR, HCl किसके साथ था? HBR, C वाला, HI, किसके साथ? S3PO4, HF तो करता ही नहीं है, तो मत लिखो, 1.A हो गया, फिर आप क्या आएगा? 2, फिर क्या आएगा? 3, इसी बीच में फिर reactivity भी लिखे देना, हो जाएगा ये, तो इस तरीके से आप लोग लिख के लाना कल, और ये assignment करके लाना, assignment में जो doubts होंगे वो check होगा, index check होगा, सारी चीजे check होगी, बहुत properly तरीके से, और आप से short note यहां पर बनवा के देखा जा तुम भी सो गए, सब ने ऐसा phone मिलाया, कि चलो सोते हैं, six part, ये सारे हो गए है, फ्लोरोई थेन रहता है, तो ये तो सिखाया भी नहीं अभी है ना, तो ये अभी नहीं करना आपको, करा नहीं हो पर, लेकिन कह रही है कि टाइम वेस्ट हो गया मेरा इस question, और कोई, इसमें से सारे part, कोई सारे कराना है मुझे बताओ, सारे करा दू है ना, कोई बात नहीं, प्यारे बच्चे हैं सारे करा देंगे, third butyl chloride बनाना है, क्या बनाना है, अब जह को third butyl chloride बनाने के ल तो इसमें क्या-क्या रियेजेंट डाल सकते हो, अल्कोहल लेंगे, क्या-क्या डाल सकते है, the best method कौन सा अधरा से, SOCl2, best तो यह है, और best के अलावा और कोई रियेजेंट इसमें काम कर जाए, जैसे HCl, किसकी ZNCl2 डालने की जुरत, इसमें नहीं होती ना, क्योंकि यह कितन और तीसरा, PCL3, या फिर, क्या बोल सकते हैं, PCL5, और भी कुछ है, नहीं न, कर लो, यह second part हो जाएगा, अचा, इनके sideboard, अगर लिखने का मन कर जाए, आपका, तो क्या लिखोगे, HCl वाले case में, जो sideboard निकलेगा, वो निकलेगा, पानी, SOCl2 वाले में क्या निकलेगा, SO2 और HCl, PCL3 वाले में क्या निकलेगा, हाँ, हाँ, H3, PO3, PCL5 वाले में क्या निकलेगा, POCl3 प्लस HCl, और यह पड़क्स सब में मिलेगा, बास समझ में आ गए आप लोगों को, जैसे भी लिखना है लिखिए पटापट से, जिस बच्चे ने किया है, वो मुझसे पहले doubt 12 पर पहुंच जो सीदा, बाकी यह हो गए है, नाला एक बच्चो के लिए फिरम क्यों ही रुकिया है, 12th question, उससे पहले कोई किसी का doubt है, 5th का reason बता देता हूँ, ठीक है, तो बाकी आउँ हमें वापस इसी पे, पहले हम कर लेते हैं, 5th question, क्योंकि जिन बच्चों ने ट्रा क्योंग, Compounds, A and B, यह लखवाया, मैंने आपको शच्च कराया था, लास्ट जो आपकी कल नोट्स बनवाया थे उसमें यह question मैंने करा दिया था, अब एक है आपके पास, यहां पर ध्यान से देख सकते हो, एक तो आपको यह दिख रहा है, simple सा, इसमें क्या करना है आपको, यहां पर ध्यान दीजिए, इसके अंदर किसके साथ रियक्षन कराई आपने, N-A-B-R किसके साथ, S-2-S-O-4 के साथ, अरे कराई के नहीं कराई, यह वाला पूण तूट जाएगा, कि नहीं तूट जाएगा, अच्छा यह N-A-B-R-S-2-S-O-4 किसकी प्रिपेशन है, इन- बेंजिन रिंग, क्या है यहां पर? अच्छा, बेंजीन रिंग में क्या दिक्कात आती थी? यहां पर, क्या था? बताया था आप लोगदे क्या ग्सा़ बंड? अगर इसके अंदर में एन-N-A-B-R ना और क्या डालूं तो क्या होगा कोई प्रॉब्लम लिख दो फटा पट से क्षिंज नमर फाइव जीन बच्छों नहीं किया है कोई ऐसा बच्छा इसको असाइमेंट नहीं मिला हो इसको कोश्चन भी लिख लिख लिए अच्छा टाइम पार फूटर रहा है इसका कोश्चन गाढ़ा नहीं हो यहां से देखके लिख लिख लिए अंजी नेक्स बताइए पांच प्रकॉश्चन का रीजन पर चल गया आप हम चलिए बहुत बढ़िया सेवन कह रहा है कि हाव कें यू अपें आईडो इथेन फ्रॉम इथेनोल अरे यार यह तो असान सा कोश्चन पूश लिख लिया नहीं हो पाई रहा कि करो सारे बच्छे मिलके करो इसे सब करो इथेनोल ऐसा एक और शब्द यूज कर रहा है इस बन जाए यानि की सीच्टू एच फाइफ या सीस्ट्री इस चुआ यह बात है ना यह बनाना है पर इसने बोला वैं और अधर आयोडेन कंटेनिंग रियेजेंट्स एक्सप्ट एन ए आई मतलब एन ए नहीं है एन नहीं है अवेलेबल इन दा लेबोर्टरी नहीं है तो क् कि आई होगा कि आई नहीं है तो क्या होगा पी आई त्री डाल देता हूं मैं बहुत तरीक हैं भाई पी आई तरी और क्या था रैड़् फोस्पोरस प्लस आई टू नहीं है ना कि अग्याई को किसके साथ S3PO4 है ना S2SO4 के साथ HBR भूल गए और कोई बात और कोई तरीका अब तो नहीं है न कोई शायद चलो जल्दी करो HI भी डाल सकते देवा से कितने परसेंट 57 केटलिस्ट क्या S3PO4 सब में यही मिलेगा पर साइट पुड़क सब के अलग अलग होते हैं जैसे अगर तुमने PI3 लिखा तो साइट पुड़क क्या है बोलो यार S3PO3 इसमें भी वही मिलेगा साइट पुड़क इसमें जो साइट पुड़क है वो बताओ मुझे यह तो मिलेगा है मिलेगा साइट पुड़क क्या इसमें के बेरिगुड के एच टू पी ओफूर वेरिगुड वेरिगुड और एच एच टू ठीक है लास वाले में भी वही मिल जाएगा इसमें यह साइट पुड़क है मेन प्रोड़क्त में यह बनाना था इस तरीके से सब्सक्राइब कर लिए एट में ऑडर ओफ रियक्टिविटी कितना तुच्छा कोशन है कोई बच्चा बता देगा यह तो विद्धी हैलोजनेस बता सकता है कोई बच्चा थ्रीडिग्री नहीं है यहां पे थ्रीडिग्री कौन है सेकंड ऑप्षिन आएगा वेरी गुड़ अचा यह पहला वाला कैसे है जिनको नहीं मालूँ है इसमें कोई दिक्कत वाली बात अचा इसे नेक्स वाला इस पर जुड़ा हुआ है यह इधर जुड़ा हुआ है इसका मतलब टू डिग्री है यह वाला त्री डिग्री है क्योंकि इस कारवन पे ओएच है इधर दो सीस्ट तरी सीस्ट समझ में आ रहा है तो तो तीन दो एक बोल वाई सी बी ए को गया करू भाई घूपी में अ हुआ हो यह तो नाम वा कोशन आ गया है सिनेमल क्लोराइड है सिनेमल क्लोराइड कॉमर्ण नेम है जुसे हम बोलते यहां पर डबल बॉंड फिनाइल वन पर फिनाइल थ्री पर क्लोरो वन पर फिनाइल है थ्री पर क्लोरो है और बाकी के हाइड्रोजन पूरे कर दोगे आप लोग यह है सिने माइल क्लोराली या फिर ठी लोड फिनाइल पर बनीन का सख्चर कितना प्यारा इस्ट्रक्चण रहीगा यह को मन ने मैं यह इसी का यूप इसी में ने है यह बार पे question के बाग किसी को नहीं पूछना है sequence में चले अब हम ओके so हम थे second question पे second question में B part हो गया है C part करना है हमें करिए कैसे करोगे C part हंजी नहीं हो पाएगा यह तो असान है यार two bromopropane बनाना है हमें किस से बनाओगे second degree है bromo बनाना है ना एक reaction डालूगा और बार बार यार बहुत ज़ाद हो जाता है क्या डाल दो इसमें second degree वाला HBR में नहीं best care हैगा SOCl2 BR बनाना है ना तो PBR 3 डाल दो और PBR 3 भी ना मिले तो red force for us डाल देना SOCl2 पे CL आएगा PBR 3 इसले डाला है ताकि वो two degree alcohol को भी कराता है अगर मैं HBR डालता तो क्या कोम हो जाती alkene तो इसलिए हम HBR SO4 नहीं डालना है यह हो गया जी second part next इसमें आप क्या कर सकते हो one bromopropane क्या करेंगे बताओ इसमें आपके पास क्या डालें इसमें बोलो इसमें डाल सकते हैं HBR किसकी presence में S2SO OH क्या जाएगा BR बन जाएगा one bromopropane इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यह वन डिगरी का ही है इसमें आप कोई भी डाल सकते हो पीवी अरगी बीडाल सकते हो रेड़ फोस्फरस भी डाल सकते हो कुछ भी डाल सकते हो जिसे ओएच ना वेच की जगा जाए बी आरा जाए नेक्स पार्ट आप खुद ही ट्राइब करिये यार इथाइल आइड यह तो अभी करना नहीं है इ नहीं है यह जाएद मैने अभी इथाइल आयोडाइड ऐसे कुछ कराया नहीं है अरे यार अभी कराया है कोन्से कुश्चन का आप सेवन्त वैसे यह करो फट अपट जियां पर भी मुझे याद रहते हैं तुम लोग भूल जाते बताओ इथाइल आयोडाइड कि इथाइल आयोडाइड का क्या फॉर्मूला है कि सीएस थ्री सीएस टू है ना या फिर सी टूएच फाइफ जान देना तुम लोग वह दो मिनिट में भूल जाते हैं तुम सब कि बहुत ही एडवांस बच्चे हों ओएच लिख लेंगे यहां पर यहां पर मैं लिख देता हूं एक्चाई एच्ट्री पी और फॉर के प्रेजिंस में इस और जाएगा जल्दी करिए अभी एफ वाला पाट आप लोग नहीं करेंगे मैं आपको सिखांगा जब करोगे अब दो ड्रोग द्रोग अफ मेजर मोनो हैलो प्रोड़क्ट इन इच अफ दी फॉलोविंग रियक्षिंट पहला क्या है यहां पर बताएगा यहां पर क्या है बैंजीन बिंग ऐसे गुस्टा नहीं है इस वाइकलो है फिर क्या है और फिर और और यह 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 कूशन बढ़े कर दो कर लिया क्या बनेगा पीचल फाइब डाला इसके अंदर क्या बनेगा बटाओ ओएच की जगा क्या करना है तुम्हें डाल लो कि किसी को पता नहीं चुलेगा नेक्स वाला यह भी क्या पूछ रहे हैं क्या डाला यहां पर एस वील्ट क्या होगा ओएच की जगा जल्दी करिए बैस में तरो दानाएं एसो सील्टू कुछ बोलते दें हम रेरी गुड थायो नाइल कुल्राइड प्रोसेस का नाम डाल्जन प्रोसेस इंद प्रेजिन सो पारेडी नहीं भी जरख है तब भी बात बन जाएगी जल्दी करिए दन उसके बाद चलते हैं फिर अगले कुशन की तरफ कुशन नमर फूर अलकाय हलाइड और प्रिपेरड फ्रॉम्द अलकोहॉल बाई ट्रीटिंग विद अब यह बताओ क्या अंसर है इसका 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 अंसर क्या है प्यारे बच्चो क्या एच्चियल से नहीं बनाया सकत है क्या रेड फोस्फरस भी अर्टू से नहीं बनाया सकता स्टो क्या इसका इसका ऐसका चाहेगा एंग तो जैयाद दिक्त वाली बात हुई नहीं सभी से बनाया सकता है को बड़ी बात नहीं पीछे हमने करक है तो कोई बड़ी बात नहीं है पता हुट से ने क्सकी तरफ बढ़ते हैं हम के साथ तरफ नहीं था ना ओह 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 स्थी प्यो फॉर कर ले ना यह कोशन मैंने करा दिया अभी अभी कोशन नवर पाइब करा दिया ना मैंने किसे बच्छे का डाउट भी था शिक्स क्लासिफाई था फोलोविंग कंपाउंड एस एक ब्रॉमो ब्यूटे इन प्राइमिरी सेंडरी और रिकुत टॉ इन पर उसमें सब्कुल नैयरे में बॉदौ कुछ ही ओक है डिजर्क निग्रीं कि यह क्या है कि में डिकरीं का गया उसमें हेलेमक है व्हेник नैकश् ng और रॉप्स कर दो सब्सक्राइब इस को गया हुआ है अर्ब्सक्राइब यह को धार्ड वाला लगेठ करेंगो आप लिए तुम सब बड़े हो गया ना अब यह त्री डिग्री कैसे सब बनाया आप लोगों ने सेके वाल सब मैंने बनाया नहीं पर तुम लोग कह रहे हैं तुमारे पर बर्णोसा करके मैं आगे बढ़ रहा हूं कुश्चन नमबर सिक्स कर लिया तुम लोगोंने सेवन मै ने करा दिया क्या ओके कुश्चन नमबर एट भी हो गया तो यार क्या पूछ रहे हो कुश्चन नमर नाइन जीदा स्ट्रेश्चर ओफ दा प्रोड़क्स विए एक्सपेक्ट फ्रम इच अफ फॉलविंग जिसने कॉश्चन नहीं दिख रहा है जिसके में यहां से लिख कि यहार इसमें पता क्या करना है तुम कर लोगे वैसे करो अधा क्या करो जल्दी करो पर जो भी करोगे कि एंसे एडिक कोश्चन है वैसे क्या करना है यह तीन वी एजेंट्स है कितने रियेजेंट्स है ए बी और सी यह बी नहीं है इन तीनों वीजेंट्स को बारी बारी से ब्यूटेन वनोल के साथ रियक्शन करानी है बाह समझ में आगी आप लोगों चलिए ट्राइब करिए एक बार समझ में आएगा व्यूटेन वनोल किस से किस से रियक्शन करानी है एक दो तीन चार ऐसे बनालो व्यूटेन वनोल और तीन रियेजेंट्स एक साथ अलग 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 एरो पे पहला रियेजेंट्स क्या है एचल इन प्रेसेंट्स आफ वेरी गुड दूसरा एच अधियार किसके साथ है एक एस्ट्रस फोर के साथ और लास वाला इन तीनों के प्रट्स आप लोगों को आते हैं मुझे कराना पड़ेगा तो करो को पी में पढ़ना फिक से अगर यह हो गया है तो इसका सेकिंड पार्ट भी करना हम तो कि अगर तुम लोगों को यह सब आता था तो घर पे क्यों नहीं किया मन नहीं करता न तुमारा कि कोन पड़ेगा इतना सब कुछ कि अगर आप है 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 थीक है है एक यह रजाएगा चलिए बढ़ते हैं फिर अगले कुशन की तरफ है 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 सेक्ट दो पार्ट से इसके आप लोगों ने कर लिए है ओके नेक्स्ट यह जो कुशन नमर्ट टैंथ हैं यह आप लोग लिख लेंगे चैप्टर लावन में में के साथ ना आप लोगों को समझाऊंगा अभी आपको कराने को कोई फाइदा नहीं है इस कोश्चन की लिमिटेशन है इस कोश्चन को अगर हम बनाएं तो यह कुछ ऐसा बनेगा आप लोग पास यह कुश्चन नमर्ट लावन डालके ना ऐसे करके लिख लो स्ट्रक्चर ऐसा है मेरे ख्याल से इसमें इसमें डाला है अपने एच भी आर अम मुमन क्या होगा यह बताओ मुझे उएच क्या हो जाएगा यहीं सीखा गया है ना करो पड़ा पड़ से एक पार ऐसा होता नहीं है शिफ्टिंग हो जाती है जिन बचों को यह शब्द पत है वो तो इसका सही अंसर बता पाएंगे अब शिफ्टिंग का क्या सीन है यह अंगले चाप्टर में मेकैनिजम में जब करेंगे तब समझ में आएगा अगर यह बना कि आते हैं तो गलत हो जाएगा याद रखना में पर यह की बनानों जीने किया चल रहा है सुपकुस में रहता है कि शृजर बहुत जोस में रहता है इसके साथ इसके साथ कुछ गलत हुआ होगा है के और हुआ यह इस साफ़ी फुरॉब LP yeahре की से आया मुझे कैसे पता है इसके लिए round चैप्टर 11 में पढ़ेंगे यह वाला कोश्चन कितना प्यारा कोश्चन है क्या अंसर होगा इसका वैसे एलो अंसर बताइए इसका 48 कोई दिक्कत वाली बात क्या पूछना तो 48 परसेंट होती है याद करना थे तो चलिए नेक्स्ट यह करा दिया मैंने ओके थर्टीन कोश्चन दिविरिंग अप्रिपरेशन आफ आइडो अलकेन करा वह यह कोश्चन बताओ तो शुटेवल एलकोहली रीफ्लक्स शुटेवल बॉइलिंग हाइड्रो 57 है में अलसो भी अच्छा फिर क्या था यहां पर 95 परसेंट फोस्फोरीक एसेड ऑन के आई वेरी गुड तो इसलिए हमसर यह हो जाएगा तो यह वही नतीज़ा कि तुम लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करी है 14 कोश्चन राइड फोस्फोरस लगाओ लगाओ लगा रखा है अरे बाद नेक्स्ट इसमें क्या था थाइनल क्लोराइड मेथट इस प्रिफर्ट ओवर दा हाइड्रोजन क्यों या फोस्फरस लुडले मेथर्ट इसमे're चैन एक बढ़ाणे के साथ तुम लोग बताने लगाई हो अगए अगर हम अच्छ हरो तरीके से प्ढ़ने में हो बताने लगाओ लिघ्रो हुटा है थोड़ाँ तो आपढ़ने का फाइड हुटा है थोड़ा थोड़ा सा है अगर हम अच्छे तरीके से पढ़ ले तो नेक्स कोशन कोश्चन नबर 16 करक है आप लोगों ने कोश्चन नबर 16 में क्या है अमंग फोलोविं कंपाउंड विच इस दा हाइस डिक्रिफ टोड्स इसमें भी डिग्री का खेल है स्ट्रक्चर बनाईया आप लोग कि च सी ओप्शन आ रहा है अब मिद्द सी क्यों आ रहा है यह बता दो तू डिग्री गैं अप्रोपाइल अलकॉहल सबीको पता है ए स्ट्रेट आता है जिनको नहीं पता है जल्दी से लिख लो यह वन्डिग्री का अलकोहल है आइसो ब्यूटाइल आइसो ब्यूटाइल भूल गया मैं है बताएगा कोई बैच्चा मझे हाँ हाँ CS3 CH CS3 CS2 और OH क्या है यह आइसो ब्यूटाइल एलकोहल एक डिग्री वाइड गुड वन डिग्री का यह अचा कर वन डिग्री यह भी है वन डिग्री यह भी है इन दोना में रेक्टिविटी पूछ ले फिर मैं चल लिखवा देता हूँ अरेंज भी करा दूँगा A है यह B है C वाला क्या है Sec-butyled Sec-butyled means Secondary Secondary Butyl alcohol है नव D वाला क्या है नियो पेंटाइल नियो पेंटाइल यह दे किसी को क्या हो तो बताओ चार डिग्री का carbon पर attachment किससे होगी वन डिग्री ये भी वन डिग्री का है अब वन डिग्री का कितने है हमारे पास तीन सबसे दर रियक्टिफ पता कौन है इन में से C तो ही क्योंकि वो दो डिग्री का है है ना C के बाद बताओ जहां पर भीड़ जादा है ठीक है तो क्या जाएगा C सबसे जादा है C के बाद D D के बाद इन दोने में भीड़ गाए है B में और फिर उसके बाद A ये reactivity order लिख लेना सबी मच्चे इसके बादे में बहुत detailing हम 11 चप्टर में भी करेंगे बट फिलाल आप ऐसे समझिए कि जादा carbon की chain जादा reactivity जादा carbon की chain मतलब जादा reactivity इतनी बाद समझ में आ गई है अब लोग उसके बाद चलते हैं फिर अगले question की दरफ 17 बताओ वाई इस answer क्या है B है पक्का कितने बच्चे कह रहे है कि D है A and B दोनों आएगा C तो उसे नहीं होता है कर भी भी क्योंकि BR2 के साथ यह दोनों होते थे इसलिए अंसर क्या जाएगा बोथ A and B याने की D तो question number 17 बहुत ही असान कुछ कराने की जोड़त नहीं है इसके अंदर अठारवा question तुम लोग नहीं करा अगर यह दिमाग most convenient method for the preparation of halogen involves the substitution of OH group of an alcohol by the halogen atom for a given alcohol the reactivity of the halogen acid decreases as कराया हुआ है क्या है पटापट से सबसे ज़्यादा कोन है reactive HI, HBR, HCA कोई दिक्कत ही नहीं है हमारा D option हो जाएगा बहुत ही बढ़िया बहुत ही असान बढ़ते हैं फिर अगले उसकी दरफ उन्नेस वा लगाओ लगा दिमाग लगा following compounds is reacting with the PI3 gips इससे structure में को बनाना पड़े है कैसा structure है ऐसे ऐसा है क्या मैं से सब्सक्राइब रियक्शन करा रहा हूँ तो मैच्स कर ले ना option में PI3 क्या होगा यह पता क्या है कार्बन तो है यह भी कार्बन यह भी कार्बन है यह पता है structure क्या है नियू है ना नियो पेंटाइल एलकोछ इसका structure ना जो आप सोच रहें वो नहीं बनेगा समझे रहें आप लोग इसका structure बनेगा ऐसा क्यूं मेकैनिजम करनी पड़ेगी ऐसा कोई structure नहीं है लगा दो इसका नाम लिख लेना एक कार्बन दूसरे कार्बन पर जुड़ा हुआ है यह तीसरा कार्बन नहीं है इसा कोई भी बना ले ना फिर नहीं है तो कार्बन बना लो कार्बन में समझ में आवेगा ऐसा क्यों हुआ यह चैप्टर 11 में पढ़ेंगे मेकैनिजम में नेक्स्ट कुशन नमर उन्यस बीस्वरी तबैस्ट यह पूछ लिया अंतर बखाओ थायोन आलकुल राइट हैना असान यह तो लुकास रियेजेंट किस काम आता तब ऐसे टेस्ट करने के यहां ते तुम लोगों को वन डिगरी कराया है लुकास रियेजेंट ही निकराया है लुकास लुकास टेस्ट कराया है के जले अफनी चौalक बेटों कर लो यह तो लीकास टेस्ट हैं PP लोगे आप लोग न सबसे पहला मेठ़नी किस नहीं पड़ेगी पहला दू के साथ है है कि इसमें वान डिगरी ट्री दिटीनो करा रखे हैं है वुब्स प्रॉशेस लिगए है ना आपने द्द्ध क्रॉब्स रॉश innovation ग्रॉश में लिए है आप luôn करेस्ट है कि यह जैसे ग्रूप प्रॉसस लिखना वहां पे साइड में वहां पे लिख लीजिसे लुकास टेस्ट इनमें यूज वहता है नगो सुनों उसी पेश्च पर एना आप लोग उसी पेश्च पर रहना में आप पर आपको समझा लेता हूं आपके पास थीन टेस्ट्यूब ह तीनों में अल्कोहल है क्या करोगे तीने के बारे मुझे सोचना करोगे क्या इनको डिस्टिंग्विश करना इसी में एक दिगरी का किसी में तीन दिगरी का सब के अंदर हम क्या करेंगे है पहले सबसे पहले हम क्या करेंगे टीनों में जैसे हम इसमें डालेंगे तो इसमें से जो बी वाला था उसने यह प्रेसिपिटेट दे इंस्ट जो इंस्टेंट रिएक्ट कर जाए वो कितने डिगरी का अलकौल होता है ताइम लिखवाया का वहाँ पे मैंने इंस्टेंट रियक्ट रहने वाला 3डीकरी का हो गया अब बचा ए और बचा बी हो गया ना की कितने दिखरीक है ए और क्या बच गया हमारे बस अब मालो इसके अंदर मैंने क्या डाल दिया एन्हेड जटन सी ल्टू क्या डाला ए इसम और तो यह कितने दिगरी का है। इस तरीके से से करना लुकास टेस्ट करता है। क्या करता है। लिखेंगे लुकास रियेजेंट जो लुकास रियेजेंट होता है वो होता है HCl plus anhydrous ZnCl2 HCl plus anhydrous ZnCl2 used to distinguish between the primary, secondary and tertiary alcohol used to distinguish between the primary, secondary and tertiary alcohol used to distinguish distinguish का मतलब होता है अलग-अलग करना separate करना, identify करना primary, secondary and tertiary alcohol done है कि यह diagram बनाना है यह समझ में आ गया है अच्छा next इसमें best method क्या था वैसे हमारा C हला कि लुकास्ट ऐसे भी बिलता है लेकिन C is the best method red phosphorus blue chlorine वाला भी है पर वो best method नहीं है tolerance reagent के बारे में अभी आप लोग जानते हैं नहीं हूँ chapter 12 में पढ़ोगे वैसे tolerance reagent के बारे में situation करके दिखाऊं यह हो जाएगा साइट बढ़ क्या मिलता है इसमें बताना जैसे मान लोग यूटे ना लेने एक जो तीन चार वह है इसमें मैं क्या डाल रहा हूं तो क्या मिलेगा मुझे यहां पर बियार और साइट बढ़ क्या है हमारा कोई प्रॉब्लम किसी बच्चे को नेक्स्ट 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 कोश्चन नमर 21 तू किसे बनाएंगे हम उपिस लिए तो अंसर क्या जाएगा हमारा इश में भी क्या ही था अधर रियेजंट रिट्वाइट टू अप्टेन क्या वन आइडो व्यूटेन फ्रॉम वन व्यूटेनोल क्या-क्या यूज्सक्र सकते हो एं यूज्सक्र सकते हो और और कुछ नहीं यूज़ कर सकते हैं ना कोई कॉम्बिनेशन यह नहीं तो बस एंसर आएगा इसका नेक्स्ट कि अजी विच ओ फॉलबिंग है लोजन एक्षेंज अच्छे यह कराया निया ना आप लोगो चौविस वा कुश्ट गलत जाल दिया यहां पर है लोजन एक्षेंज मैं अभी तक हम नहीं किया इसको आप इसका इसका भी अंसर तभी आप लोग ने इसका मतलब गूगल से किय है नालाय को नेक्स्ट पूछ भी रहा था यह 24 वा कुश्ट 25 वा कुश्ट दुबारा आ गया क्या है इसका अंसर बदनाम है यह और गैनिक की गलियों में नेक्स्ट पी-सी-ल-3 क्या देगा इथायल अलकॉल को कराएंगे तो क्या मिलेगा आपको क्या है क्या क्या जाता है है ना असान घर पे अगर 15 मिनट बैट जाते तो हो जाता लेकिन तुम लोग बिल्कुल ही निकम में हो नेक्स्ट एक्स्ट एक्सलेंट बाए था अरे यार क्या पूछ लाज ने बताओ क्यूंकि वो क्या देता है एसो टू सियल टू गैसियस फोर्म में देता है ना सेट्मेंट में लिखनी है आपको तो लिख लोगे एलकोहल रियक्ट भीड किस से एसो सील टू से तो क्या मिलेगा और सियल एसो टू प्लस है यह दोनों गैसिस फोर्म में देविल एस्केप आउट एंड लिविंग अप्योर क्लोरो एलकेल अरे हां किना यार यह सब लिखो अपनी कोपी में तुम लोग हिंदी में लिखना है कि थायवना एलकोहल से रियक्ट कर रहा है तका फ्लोरो एलकेल मिला उसके साथ ही जो प्रोडक्स मिले हैं वो गैसेस फोम में और वो उड़ जाएंगे फ्लोरो एलकेल को प्योर छोड़ के उड़ जाएंगे और इसलिए यह बैस मेथर माना जाता है डान है जल्दी गरो यार थोड़ा तो जल्दी गरो नेक्स्ट क्या है विच्ट फॉलोविंग रियक्शन कैन बी यूस फोर दा प्रिपरेशन आफ वाट एलकायल है राइट्स क्या पहला हो सकते हैं पॉसिवल है पहला पॉसिवल तो देखो सारा ही सब कुछ है सिवाए एक को छोड़े है वो किस को फोर्थ को छोड़े दूसरे को छोड़े है इसा दूसरे में क्या दिक्कत ये बताओ इसला के साब्ध क्या आना है एक हैनन रहोंग कि फॉर्थ में तिक्कत है ऑद आन्यक्ट हए औल तो यह तो यह तो यह सेकेंड वाला गलत है अच्छा यह कितने डिग्री का यह बताओ त्री डिग्री का थी डिग्री में जैनन्स एल्टू की जुरुत पहला हो सकता है तीसरा हो सकता है और चोथा तो क्या है गाएगा वन थ्री फोर करा के देखोगे या आगया समझ में पक्का ना शपाई मजीन नौँ बनना यह से किकन य सो थर्ड वाला य है स्वरी पोर्थ वाला यह तु मैरा टू टिक्री का नए डिग्री डिक्रियों तो यूज होता था कि समन्हीं तो देखाई ठ्रीडिग्री में नहीं होगा त्सीम्पलिए डालो तो हो जाएगा जैसे यह प्रिफ़र नहीं करते हैं ग्रूप्स प्रॉसस क्या है और वो भी कौन सा प्राइमरी और दूतरा अगर एक और ऑप्षन होता तो सेकेंडरी अलकोहल उसमें रियक्ट करता है अलकोहल क्या करता है रियक्ट C2H5CL क्या होगा बनेगा क्या बनेगा C2H5CL All of these हैं कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि इस से तो हम जानते ही नहीं है ना तो option क्या आगया सिर्फ C क्यों आया है reason पता होना चीए सिर्फ C पे tick लगाओगे तो C जैसा महसूस करोगे 29 वा question हो गया बढ़ते हैं आगे 30 question with the hello acid वो यार हाँ यार मिलकू तो यह लग रहा था C equal नहीं होते गए सब्सक्राइब अरी activity किसकी है 3, 2, 1 क्यों क्योंकि वहाँ पे क्या form होता था कार्बो केटाएन क्या बनता था जो ज़्यादा stable 31 31 which of the following is not a reaction of ethylcholuride अच्छा पहला वाला सही है क्योंकि यहाँ पर OH की ज़्याँ क्या हो गया है है साइट पड़क भी हमारे सही लिखे हुए सेकिंड वाले में भी PCL 3 3 PCL 3 होता है और S3PO 3 मिलता है देखा साइट पड़क याद करने का क्या फाइदा है अच्छा एसोसील टू तो यादी हो गया होगा अगर तुम ना हो तो फिर में यह कोश्चन ना कर पाऊंग नेक्स्ट अब यह हैसी है पका कंवर्दन ओफ एल्कोहॉल टूदा मोनो आयोडाइड अलकेन विच अप्ड़क इस यूस एन्ने आई तो मतलब नहीं अभी एन्ने आइस त्री यह यह भी सही है स्ट्रियशने अवह स्ट्रिक आवजब यह का तो कोई मतलब नहीं है तो अंतर क्या जैंग अभी ययां है तुम लोग शूर्टिवर जोड़ी यह दोreck पर चोंक्सराई यह यह दोज़ों बन्यिश्च से और्व रीजन यह वही कोश्चन है शायर नहीं एक अभी कोश्चन कर आए था ना हमने अभी शिफ्टी वाला वैसे कोश्चन है नहीं सेम है अलग है थोड़ा सा दिफरेंस है क्या डिफरेंस से दिखाना मुझे सेम ही तो यार अभी एक वीज़े कोश्चन बताया था वही है तो इसका अंसर सही अंसर आप लोग लिखरीजी अभी और कैसे आएगा जानने के लिए आपको जुड़े रहना पड़ेगा हमसे और वो भी चैप्टर 11 में जाके सीखोगे तुम चाहूं तुम्हें अभी भी ब हो जाएगा है ठीक है तो यह था हमारा 33 कोश्चन और कोई दिखकत हो तो बताओ मुझे किसी बच्चों और कोई डाउट क्या सारे कोश्चन कर लिए आप लोगों ने तो आज के लिए बस इतना ही ठीक है बस इतना ही तरह एक बच्चा कहा रहा है कि नहीं मुझे और चाहिए को मतलब है यह नौटी बॉइल